बिहार के तमाम सिच्छा के बहरतियों को रक्तांतिकार इस्तक्बाल आपको जैव विमालाल सलाम आप सब भली बात यह जानते हैं कि इस कैपिनेट के दोवारा जो फर्मान लाया गया है इकते उचित नहीं है इसके विरोध में हम लोग 1 जुलाई 23 को पटना के गांधी मेदान में गांधी मुर्थी के पास मिलेंगे और सांतिपुर्ण पूरी तरह सांतिपुर्ण अंदोलन करेंगे मैं उन तमाम अभियर्तियों से अपील करना चाहता हूँ जो आज तक अंदोलन में नहीं आया है भाई साहब प्लीज घर से निकलिए एक दिवसी अंदोलन में जेपी मुव्मेंट 2.0 का हिस्सा बनिये और सरकार को ये बताईए कि हम गलत नहीं है प्लीज इस बात को समझिए सारे सिछे के बहरती आईए और कंदे से कंदे मिला करके वहां पर मार्च किया जाएगा वहां से सरकार को हम लोग अपील करेंगे कोई हलना गामानी किसी तरह का कोई समाजिक तक तो वहां पर कुछ नहीं होगा सांती पुर्ण तरीके से हम लोग वहां प्यांदोलन करेंगे इस सब्दों के साथ मैं आपको अंती बात यहीं कहूंगा कि प्लीज एक जुलाई दोर तैस को पटना के गांदे मिलान में आईए सुक्रिया इनकलाब जिन्दाबाद हमारी एकता जिन्दाबाद नमस्कार दोस्तों मैं दिलिप कुमार दोस्तों बिहार सरकार ने आज बिहार अध्यापक निक्ति नियावली 2023 में संसोधन करके बिहार से बाहर के अभियर्थियों को भी बीपी अस्ती सिचक बाहली में सामिल होने की अनुमती परदान कर दी है यानि कि अब बिहार से बाहर के लोग भी BPSC सिचक बाहली में सामिल हो सकेंगे और बिहार में सिचक बन सकेंगे ये बिहार के लाखो इवाओं के साथ नाइनसापी है बिहार के लाखो अस्ट्वेंट के साथ अन्याई है ये बिहार के लाखो इवाओं के लिए काला संसोधन है एक अच्छे कानून में आज बिहार सरकार ने काला संसोधन किया है बिहार से बाहर कई राज जैसे हैं जहां ब पुछ राज्यों में फॉर्म भर भी सकते हैं तो अंतीम नूप से उनका सलेक्षन नहीं हो सकता, क्योंकि इस तरह की चेन पड़ करिया बनाई गई है, कि बिहार के अभियर्थियों का सलेक्षन नहीं नहीं हो सकता, च्छत्रियता को वहाँ बढ़ावा दिया गया है, इस जब अध्यापक निवती नियामवली आई थी उस समय नियामवली में कहा गया कि बिहार के अस्थानिय निवासी यानी बिहार के अस्थाई रूप से जो बूल निवासी है वही इस बहाली में सामिल हो सकते हैं लेकिन आग ऐसा क्या हो गया कि नितीशते जस्वी सरकार ने अचानक से ये संसोधन कर दिया कि बिहार से बाहर के लोग भी सिछक बहाली में सामिल हो सकते हैं मैं पूछना चाहता हूं नितीशते जस्वी सरकार से कि आखिर ऐसी कौन सी राजनितिक परिष्थिती है ऐसी कौन सी राजनितिक मजबूरी है आपकी कि आप बिहारों के लाखो इबाओं के साथा न्याय करने पे तुले हुए हैं और बिहार के लाखो इबाओं के साथा न्य बहुआर जब सकते हैं, तो 1-5 में जो 50% महिला आरक्षन लागू है, तो क्या सरकार इस बत का जवाब देगी? जो 50% महिला आरक्षन 1-5 में लागू है, तो आप समानने कटेगोरी में, क्या बिहार से बाहर की महिलाओं को भी आरक्षन दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा 35 पर 35 महिला रक्षन जो आप देते हैं उसमें दरोगा बहाली सिपाही बहाली B.S.S.E., सचिवाले सहयक, B.P.S.E. सब में बिहार से बाहर की महिलाओं को भी समाने केटेगोरी में 35-35 महिला रक्षन का लाब दिया जाता है तो अब 9-10, 11-12 में जो 35-35 महिला रक्षन का लाब मिल रहा है और मिलेगा इस बहाली में तो उसमें समाने केटेगोरी में क्या होगा बिहार से बाहर की महिला रक्षन का लाब अब मिलेगा पुरुस तो आएंगे ही लेकिन 35-35 महिला रक्षन का लाब बिहार से बाहर की महिलाओं को भी दिया जाएगा और 50-35 महिला रक्षन 1-25 में है तो क्या इसमें भी सरकार बिहार से बाहर की महिला रक्षन देगी जैसा कि 35 पर 35 महिला रक्षन का लाब BPSC दरोगा बहाली सिपाही बहाली BSSC सचीवाले साहे का एन ने बहालियों में दिया जा रहा है तो इसका क्या बतलब हुआ कि बिहार के अभियर्थी और महिला अभियर्थी क्या करे मने बिरोजगार इवाओं को बिरोजगार बना कर रखना चाहती है क्या सरकार अपनी राजनीतिक बहावाही के लिए बाहर तो आप बाहर आई ले लिजेगा नितीश कुमार जी लेकिन बिहार में बिहार में क्या होगा बिहार के लाखो करोरो इवा आपके इस संसोधन से नराज है आकरोसित हैं आप इस संसोधन को वापस लिजे ये काला संसोधन है जब हम बाहर फॉर्म नहीं भर सकते तो फिर आप बाहर के लोगों को भिया रक्षन दे रहे हैं 35 पर से महिला रक्षन कलाब भियार का कोई नेता इस पर क्यूं नहीं बोल रहा है चाहिए सत्ता पक्षो या भी पक्षो बोलना चाहिए ना 35% महिला रक्षन का लाब बियार से बाहर की महिलाओं को क्यों दिया जा रहा है और अब जब सिचक भाली में भी आपने बियार से बाहर के लोगों को अनुमती दे दिया तो अब होई होगा पुरूस तो आएंगे ही जो पुरूस अभियरती हैं उनके साथ नाइन साफी आप करी रहे हैं और महिला अभियरतियों के साथ और नाइन साफी हो जाएगी क्योंकि 35% महिला रक्षन का लाब समानने केटेगोरी में बियार से बाहर की महिलाओं को भी मिल जाएगा 125 में 50% जो महिला रक्षन रहा है उसमें सरकार क्या करीगी मुझे नहीं पता लेकिन 35% जो महिला रक्षन है उसमें बियार से बाहर के लोगों को बियार रक्षन मिल रहा है दरोगा सिपाही अब हम BPSC बहाली में, सचीवाले सायक में, तो क्या बिहार की महिला अवियर्थी जो है, बिहार की बेटियां जो है, अब सिर्फ इसलिए रहा गए कि वो चूलाचों का करें, बरतन मांजें, उसी छक नहीं बन सकती, धरोगा नहीं बन सकती, BPSC में पुलिफाय नहीं कर सकती कि अधिकारी नहीं बन सकती, बिहार से बाहर की महिलाओं को अरक्षन दे रहे हैं, हम सरकार से यह मांग कर रहे हैं, कि बिहार के लागू किजिए और आज के संसोधन को वापस लिजिए, और जो पहले से था इस नियाम वाली में, कि बिहार के मून लिवासी ही, इस्तिचक में सामिल होंगे तो उसी को फिर से आप लागू कीजिए और आज के संसोधन को आप वापस लिजिए उन्हें तो बिहार के लाखो युवा इस सीज को आप सुईकार नहीं करेंगे आपको हर हाल में इस संसोधन को वापस लेना होगा नहीं तो बिहार के युवा सरफ पर उतर एससी दरोगा बहाली में कि 35 पर 35 महिला रक्षन का लाब समाने केटोगरी में जो बिहार से बाहर की महिलाओं को मिला हूँ गलत हो रहा है और आज तो सिचक बहाली में भी सरकारने संसोधन कर दिया और अब बिहार से बाहर के लोग इसमें फॉर्ट भरेंगे तो यह बहुत अन्याय है हम सभी सिच्छक अभियर्थियों से कहना चाते हैं हम सभी छात्र छात्राओं से कहना चाते हैं सभी बुद्धी जीवियों से सिच्छक गनों से कहना चाते हैं इस निती का विरोध कीजिए और जितने भी सिच्छक अभियर्थियों हम उनसे बात करेंगे और जल करने के लिए मजबूर ना करें सरकार और सरकार से हम यह मांग कर रहें कि संसोधन को आपस लिजिए और जो इस नियाबली में पहले से था कि बिहार के लोग ही इसमें सामिल हो सकते हैं उसी को लागू कीजिए धन्यवाद जैहिंग